हेलो स्टूडेंट्स, तो भाई आज का सेशन कुछ खास भी होने वाला है, मैं अभी से बता देता हूं। खास क्यों होने वाला है? क्योंकि जब हम पूरा सेशन कंप्लीट कर लेंगे तो आगे आने वाले सेशंस में हम क्या गिफ्ट देने वाले हैं, कुछ चेंज किया है हमने, कुछ बहुत अच्छा आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं और जिसमें आपको सच में बहुत मजा आने वाला है। NEETkaka JEE का एक नया लॉन्चिंग, क्या है वो प्रोडक्ट आपको आज एंड में पता चलेगा, तो स्टे ट्यून्ड विद अस। क्या कहने वाले हैं हम वो सब आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल हम कहाँ हैं आज? सेशन SSQC का चैप्टर कौन सा है? Biodiversity and its Conservation, यानी कि इकोलॉजी का चैप्टर नंबर 3 और 12th class का चैप्टर नंबर 15। यहां पे हम पहुंच गए हैं भाई। डेली सेशन चलते हुए आज 29 सेशन हमारे हो जाएंगे। आप इसी तरह से जुड़े रहें। आपको क्या मिलेगा? स्कोर मिलेगा, NEET में सिलेक्शन मिलेगा और एक अच्छा सा medical कॉलेज मिलेगा। लेकिन कब मिलेगा? जब आप जुड़े रहते हैं लास्ट तक हमारे साथ, पढ़ते हैं, हर क्वेश्चन का आंसर देते हैं और जहां गलती होती है उसे सीखते हैं। स्टार्ट करते हैं बिना समय जाया किए हमारा आज का सेशन। उससे पहले लास्ट सेशन का विनर कौन है? तो ये बुक NEET और JEE के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक जीत की रणनीति आज किसको मिलने वाली है, यानी कि कल जिसके सही आंसर पे सबसे ज्यादा लाइक रहे हैं उनका नाम है हार्ट हैकर, यानी उनके चैनल का नाम है हार्ट हैकर। आपका जो भी रियल नेम है आपको हमारे नंबर पे व्हाट्सएप करना है 7230008555। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करें अपना नाम, आपके चैनल का नाम, किस सेशन के आप विनर रहे हैं और आपका एड्रेस, ये चीजें आप भेज दीजिए। आपके घर पे हमारी ये बुक जो कि आपका गिफ्ट है आपको पहुंचा दी जाएगी। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। क्या है भाई पहला क्वेश्चन? फर्स्ट क्वेश्चन है, more than 70% of all the species recorded so far are. आज तक जितनी भी स्पीशीज डिस्कवर हुई हैं उनमें से टोटल में से 70% टोटल किसका है? तो देखिए टोटल में से 70% कौन है? इंसेक्ट्स हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं या इनवर्टिब्रेट्स हैं। क्या है आंसर भाई? क्या टोटल का 70% तो इंसेक्ट ही है या प्लांट्स है या एनिमल्स या इनवर्टिब्रेट्स? बिना कंफ्यूज हुए जल्दी आंसर देना है हमें। क्या होगा आंसर?
हिंट मैं ये दे देता हूं कि भाई एनिमल्स का, एनिमल्स का 70%, टोटल एनिमल्स का 70% जो है वो इंसेक्ट होते हैं। टोटल एनिमल्स का 70% होते हैं इंसेक्ट। हमने बोला है टोटल स्पीशीज का 70% कौन, तो आंसर क्या हो जाएगा? एनिमल्स। आंसर क्या हो जाएगा? एनिमल्स। टोटल स्पीशीज जितनी आज तक रिकॉर्डेड है, यानी हम कहते हैं 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीशीज आज तक रिकॉर्डेड है, उनमें से 70% तो एनिमल्स ही हैं और टोटल एनिमल्स का भी 70% कौन है? इंसेक्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं भाई। Which one of the following statement is correct for botanical garden? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट बॉटनिकल गार्डन के लिए बिल्कुल सही है? क्या है भाई पहला option? They provide a beautiful area for recreation. Recreation का मतलब होता है मनोरंजन, तो रिक्रिएशन या मनोरंजन के लिए एक बहुत ब्यूटीफुल एरिया प्रोवाइड करते हैं। One can observe tropical plants there, आप बॉटनिकल गार्डन में ट्रॉपिकल प्लांट्स देख सकते हैं, ये इसका एक करेक्ट स्टेटमेंट होना चाहिए। They allow ex situ conservation of germ plasm, यहां पे जर्म प्लाज्म का एक्स सिटू कंजर्वेशन होता है। या they provide the natural habitat for wild life, wild life के लिए नेचुरल हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं। क्या होगा भाई आंसर? जल्दी से आंसर देना स्टार्ट करें, क्या होगा आंसर? तो भाई करेक्ट आंसर इसका होने वाला है बॉटनिकल गार्डन के लिए आपको बोला है तो सीधा आपको एक्स सिटू कंजर्वेशन नजर आना चाहिए। आंसर क्या हो जाएगा? They allow ex situ conservation of germ plasm, ये रहेगा भाई आंसर। तो दो क्वेश्चंस का हमने सही आंसर देख लिया है, क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है भाई? Match the following, column 1 और कॉलम 2 को मैच करना है। यहां लिखा है Nile perch in Lake Victoria, narrowly utilitarian, main cause for biodiversity loss and hotspots. इधर लिखा है obvious reason for biodiversity conservation, habitat destruction, high endemism and alien species. Match करिए और इधर जो ऑप्शंस लिखे हैं उनमें से एक फटाफट से आंसर दीजिए। मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं, आप देखिए जल्दी से आंसर क्या होगा और आंसर कीजिए फास्ट। तो भाई अब तक आप आंसर पहचान गए होंगे क्या रहने वाला है आंसर। देखिए हमको क्या करना है, मैच करना है। Nile perch in Lake Victoria, जो नाइल पर्च है वो कैसी है? एलियन स्पीशीज है। क्या है वो? एक एलियन स्पीशीज है। बात करें नैरोली यूटिलिटेरियन, इनमें से क्या है? Obvious reason for biodiversity conservation. Narrowly utilitarian arguments क्या कहते हैं? ऑब्वियस रीजंस हैं ये Biodiversity Conservation के। Main cause for biodiversity loss, सबसे इंपॉर्टेंट या मेन कॉज कौन है Biodiversity लॉस का? तो वो है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन।
हैबिटेट्स का टूटना। फिर हॉटस्पॉट क्या होते हैं? हॉटस्पॉट ऐसे एरिया होते हैं जहां पे हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म मिलता है, यानी कि आंसर क्या होगा? 4 1 2 3। 4 1 2 3 का मतलब है option number B is correct, answer हो जाएगा इसका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 क्या होगा भाई? क्वेश्चन नंबर 4 भी मैच द फॉलोइंग है। अब की बार लिखा है biodiversity, in situ conservation, plant pollinator mutualism and ex situ conservation. इधर लिखा है Edward Wilson, co extinction, on site conservation and off site conservation. आपको मैच करना है किसके साथ क्या मैच होता है और आंसर करना है। यहां पर ऑप्शन लिखे हुए हैं A B C and D, क्या रहेगा करेक्ट आंसर जल्दी से बता देना है भाई, क्या करना रहेगा, जल्दी से मैच द फॉलोइंग करिए और सही आंसर बता दीजिए। टोटल 25 क्वेश्चन होंगे, एक बोनस क्वेश्चन, और इस बार मैं कुछ शानदार बताने वाला हूं आपको, क्या होगा वो आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्या रहने वाला है इसका, मैच द फॉलोइंग Biodiversity. भाई this term was popularised by Edward Wilson, NCERT का पॉइंट है। इन सिटू कंजर्वेशन को हम क्या बोलते हैं? ऑन साइट कंजर्वेशन भी बोल देते हैं। ऐसे ही एक्स सिटू कंजर्वेशन को हम ऑफ साइट कंजर्वेशन भी बोल देते हैं। बचता है प्लांट पॉलिनेटर म्यूचुअलिज्म, जो को एक्सटिंक्शन का भी एग्जाम्पल है, यानी कि 1 3 2 एंड 4, 1 3 2 4, आंसर होगा C. C is the correct answer for the question number 4। Question number 5 क्या रहेगा भाई, क्या होगा क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं हम। आपको यहां पे दिए हैं तीन पाई चार्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पाई चार्ट्स हैं हमारे NEET पॉइंट ऑफ व्यू से, एनसीईआरटी के। आपको यहां पे ए 1 2 3 4 दिया है, इसको पहचानना है 1 2 3 4 क्या है। थोड़ा सा अगर आपको दिख नहीं रहा है तो मैं बता दूं, यहां, यहां दिया है 1, ये 1 बताया है इस जगह पे। ऐसे ही यहां पे बोला है आपको 2, फिर ये पूछा है आपसे 3 एंड ये बोला है आपको 4। जल्दी से आंसर करना है, आपको पता होना चाहिए क्या है। यहां से आंसर ऑप्शंस में से देखिए 1 2 3 4, ये तीनों पाई चार्ट हमें याद होने चाहिए और बताना है आंसर क्या होगा भाई, क्या रहेगा आंसर। तो देखिए जो अदर एनिमल ग्रुप है, इंसेक्ट है, इन्वर्टिब्रेट्स का ग्रुप है, उसमें इंसेक्ट्स भी है, अदर एनिमल ग्रुप भी लिखा है, क्रस्टेशियन भी लिखा है, और एक बहुत बड़ा पार्ट या थर्ड नंबर पे इनमें से क्या आता है, इनमें से मॉलस्क आता है, हेक्सापोडा आता है, टर्टल आते हैं, क्या आता है।
फिर वर्टिब्रेट वाले में फिशेस, मैमल्स, बर्ड्स, रेप्टाइल्स दिया है और क्या नहीं दिया है आपको पहचानना है। तो पहचान रहे हैं बहुत सारे बच्चे। थर्ड और फोर्थ नंबर इसमें क्या है, देखिए यहां पर मॉलस्क आने चाहिए, यहां पे आने चाहिए एम्फीबियंस, यहां आना चाहिए फंगस और यहां आना चाहिए एंजियोस्पर्म। क्या है answer? Mollusc, amphibian, fungi and angiosperm. Answer हो जाएगा ए, यानी A is the correct answer for question number five. पांच क्वेश्चंस हमने अब तक डिस्कस कर लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या रहने वाला है देखते हैं जल्दी से। Question number six, which of the following is not the example of recent extinction? इनमें से कौन रीसेंट एक्सटिंक्शन का एग्जाम्पल नहीं है? नहीं पूछा है भाई, याद रखना नहीं पूछा है। Steller sea cow, dodo, quagga and pigeon, इनमें से चारों में से फटाफट से आंसर क्या होगा? रीसेंट एक्सटिंक्शन का एग्जाम्पल नहीं है इनमें से कौन नहीं है? क्या स्टीलर सी काउ है, क्या डोडो है, क्वेगा है या पिजन है? और कौन सा नहीं है अपने आप पता चल जाएगा आपको। तो भाई स्टीलर सी काउ है, डोडो भी एक्सटिंक्ट हुए हैं रिसेंट ईयर में, क्वेगा भी हुए हैं, लेकिन पिजन नहीं। यहां पे पैसेंजर पिजन होता तो हम कहते ये पैसेंजर पिजन नहीं है, केवल पिजन है, इसलिए ये गलत है और हमारा आंसर हो जाएगा डी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है D. Next question, question number seven पे आ जाते हैं भाई। From origin of life to its diversification on earth, there have occurred following number of episodes of mass extinction. जब से ओरिजिन हुआ है अर्थ का तब से लेकर के डाइवर्सिटी होने तक इस अर्थ पे मास एक्सटिंक्शन, एक बड़े लेवल पे मास एक्सटिंक्शन के कितने एपिसोड्स कंप्लीट हो चुके हैं ये हमें बताना है। कितने एपिसोड्स कंप्लीट हो चुके हैं? टू, थ्री, फोर और फाइव, कितने अब तक कंप्लीट हो चुके हैं? क्या होगा आंसर? तो आंसर होगा five episodes are completed and the sixth one is going on. NCERT में लिखा हुआ है जो सिक्स्थ वन हो रहा है ये बहुत फास्ट, थाउजेंड रेट ज्यादा, सौ से हजार गुना तेज हो रहा है पहले वालों से। तो ये पॉइंट एनसीईआरटी का ही है। क्वेश्चन नंबर सेवन हमने कंप्लीट कर लिया है। क्वेश्चन नंबर एट क्या है देख लेते हैं भाई। The evil quartet, evil quartet of biodiversity loss does not include. Evil quartet जो होते हैं Biodiversity लॉस के, उनमें से कौन यहां नहीं है? मतलब इनमें से वो कौन है जो डाइवर्सिटी के लॉस के लिए रिस्पॉन्सिबल चार रीजंस एविल क्वार्टेट में से एक नहीं है, ये हमको पहचानना है। Habitat loss, introduction of alien species, over exploitation या हंटिंग, इनमें से वो पहचानना है जो नहीं है एक रीजन या एविल क्वार्टेट नहीं है ये। जल्दी से बता दीजिए क्या होगा भाई। तो हैबिटेट लॉस सबसे मेजर रीजन है, सबसे मेजर रीजन है। इंट्रोडक्शन ऑफ एलियन स्पीशीज भी एक रीजन है जिसकी वजह से Biodiversity लॉस होता है। ओवर एक्सप्लॉयटेशन भी एक रीजन है, लेकिन जो रीजन नहीं है वो है हंटिंग। तो हंटिंग जो है ये हो जाएगा हमारा आंसर। तीन यहां पे रीजंस दिए हुए हैं। एक और रीजन क्या आता है, वो आता है को एक्सटिंक्शन। एक और रीजन होता है को एक्सटिंक्शन, इसलिए ये चार कहलाते हैं एविल क्वार्टेट। तीन यहां लिखे हैं, चौथा यहां नहीं है, उसकी जगह हंटिंग लिखा है जो कि गलत आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या होगा? द सिचलिड फिशेस या species of Lake Victoria were driven to or nearly to extinction by the introduction of. The cichlid species of Lake Victoria were driven to or nearly to extinction by the introduction of. इनमें से क्या इंट्रोडक्शन करके सिचलिड स्पीशीज को लेक विक्टोरिया से खत्म कर दिया गया या उसकी बहुत सारी स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई थी। एनसीईआरटी का पॉइंट है, पहचानिए। क्या नॉर्थ अमेरिकन स्टर्जन लिखा है, नाइल पर्च है, ईल्स है या बास है? फटाफट से आंसर दे दीजिए। तो बहुत क्लियर है इसका आंसर क्या होगा भाई, आंसर होगा नाइल पर्च। नाइल पर्च को जब इंट्रोड्यूस किया था तो सिचलिड फिशेस वहां से एक्सटिंक्ट हो गई थी। आज एंड में हम बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं। NEETkaka JEE का एक ऐसा इनिशिएटिव, एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि Physics आपकी बहुत अच्छी कर देगा, जिससे Physics में आपके बहुत बेहतरीन नंबर आ जाएंगे, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और आने वाले टाइम में वो भी आपको दिया जाएगा एज अ गिफ्ट अगर सही आंसर देते हैं तो। आप बने रहिए, स्टे ट्यून्ड विद अस। क्या होगा वो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, which one of the following shows concept of species area relation. इनमें से स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप कौन सा कॉन्सेप्ट शो करता है? पहला है the number of species in an area increases with the size of the area. Larger species require larger habitat areas than do smaller species. Most species within any given area are endemic. अधिकतर स्पीशीज एंडेमिक होती हैं। The larger the area, the greater the extinction rate. जितना बड़ा एरिया होगा वहां से उतने ही ज्यादा एक्सटिंक्ट होंगे। इनमें से स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप के लिए सही क्या है स्टेटमेंट, फटाफट से पहचान जाइए। क्या रहने वाला है भाई सही ऑप्शन इनमें से किसके लिए, स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप के लिए? तो अब तक आप पहचान गए, आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा A, the number of species in an area increases with the increase in area. जैसे जैसे एरिया बढ़ता है स्पीशीज का साइज भी या स्पीशीज का नंबर भी इंक्रीज होता है। ये आंसर है ए क्वेश्चन नंबर टेन का। इलेवन नंबर क्वेश्चन पे हम लोग मूव कर जाते हैं। क्या है भाई फिर से match the following. Endemism, hotspot of India, sacred grove, Cryo preservation and ex situ conservation. इधर लिखा है Khasi and Jaintia Hills Meghalaya, advanced ex situ conservation, species found in a particular area only, zoological park and botanical gardens, and last दिया है वेस्टर्न घाट्स। मैच करना है हमको कहां किसका कौन सा सही मैच है। मैच कर लीजिए जल्दी से और फिर अपने ऑप्शंस को मैच करिए। यहां पर लिखिए स्टेटमेंट से कौन सा करेक्ट है, ए बी सी या डी। 35124, 12345, 23451 या 51423। करेक्ट आंसर आपको देखना है, फटाफट से बताना है क्या होगा सही आंसर। पहले हम मैच द फॉलोइंग देख लेते हैं क्या है भाई। एंडेमिज्म, एंडेमिज्म किसको कहते हैं? Species found in a particular area only, और कहीं ना मिले उसको कहते हैं एंडेमिज्म। हॉटस्पॉट ऑफ इंडिया कौन है? खासी एंड जैंतिया हिल्स मेघालय, ये हैं hotspot. Sacred groves Western Ghats हैं क्या? या आप sacred grove Khasi and Jaintia Hills को भी कह सकते हैं। अगर आप हॉटस्पॉट नीचे देख पा रहे हैं वेस्टर्न घाट्स को, अगर इनको हॉटस्पॉट कह रहे हैं तो ये सेक्रेड ग्रूव्स आपके खासी एंड जैंतिया हिल्स में भी आ सकते हैं। फिर क्रायो प्रिजर्वेशन इनमें से advanced एक्स सिटू कंजर्वेशन का एक मेथड है, और एक्स सिटू कंजर्वेशन स्पीशीज हम क्या कह सकते हैं, कौन सा होगा भाई? Zoological park and botanical garden. क्योंकि देखिए इन दोनों में से दोनों ही एक्स सिटू था, लेकिन एडवांस एक्स सिटू कौन है? क्रायो प्रिजर्वेशन है, और ये केवल एक्स सिटू हम बोल सकते हैं, इसलिए आंसर क्या रहने वाला है? 3, फिर 4, 3 5, 3 5, then 1 2 4, 3 5 1 2 4, 3 5 1 2 4 का मतलब है A, option A is correct. इस तरह से हमें आंसर करना है क्वेश्चन नंबर 11 का। क्वेश्चन नंबर 12 क्या है भाई, देख लेते हैं। फिर से मैच द फॉलोइंग है, narrowly utilitarian argument, broadly utilitarian argument and ethical argument. इधर लिखा है conserving biodiversity for major ecosystem services, conserving biodiversity for philosophical और spiritual need to realise that every species has intrinsic value and moral duty to pass our biological legacy in good order to future generation. और यहां दिया है conserving biodiversity for direct economic benefits like food, medicine, industrial product etcetera. फटाफट से हमें आंसर करना है भाई, किसे क्या कहेंगे हम? नैरोली में कौन आएगा, ब्रॉडली में कौन आएगा और एथिकल आर्ग्यूमेंट में कौन आएगा? तो देखते ही पहचान रहे हैं आप, नैरोली कौन सा है, ये जहां हम डायरेक्ट बेनिफिट लेते हैं इसको बोलते हैं नैरोली, ये हो जाएगा भाई थर्ड।
थर्ड। ब्रॉडली यूटिलिटेरियन में क्या आएगा? फर्स्ट। और एथिकल में क्या आएगा? सेकंड। यानी आंसर क्या होने वाला है? 3 1 2। 3 1 2 का मतलब है option B is correct, answer B हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 का। लगभग 50% हमने इस सेशन को कंप्लीट कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 13 क्या है भाई? Species diversity increase as one proceeds from, जैसे जैसे कोई आगे बढ़ता है किस तरफ से किस तरफ, तो स्पीशीज डाइवर्सिटी बढ़ती है। High altitude to low altitude and high latitude to low latitude, low altitude to high altitude and high latitude to low latitude, low altitude से हाई एल्टीट्यूड जाने पे और लो लैटिट्यूड से हाई लैटिट्यूड जाने पे, या हाई एल्टीट्यूड से लो एल्टीट्यूड और लो एल्टीट्यूड से या लैटिट्यूड से हाई लैटिट्यूड, क्या होने वाला है भाई आंसर? फटाफट से हमें आंसर देना है। क्या रहेगा? अगर स्पीशीज डाइवर्सिटी बढ़ती है किस तरफ से किस तरफ जाने पर, तो कहां से कहां मूव होंगे, स्पीशीज डाइवर्सिटी बढ़ेगी। जल्दी से हमें आंसर करना है भाई। आंसर रहेगा क्या? हाई एल्टीट्यूड से लो एल्टीट्यूड की तरफ अगर आएंगे स्पीशीज बढ़ती है। ऐसे ही हाई लैटिट्यूड से लो लैटिट्यूड की तरफ आएंगे तो भी स्पीशीज बढ़ती है। यानी कि आंसर होगा A option is correct. Question number twenty thirteen का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है भाई? In cryopreservation germ plasm is maintained at, cryopreservation में इनमें से minus one ninety six degree Fahrenheit, zero degree Fahrenheit, minus hundred degree Fahrenheit या नन ऑफ दीज, किस पे जर्म प्लाज्म को मेंटेन कर सकते हैं? क्रायो प्रिजर्वेशन हम किस कितने डिग्री पे करते हैं? बहुत सारे आंसर्स आप में से लोगों के दिमाग में आ रहे हैं। तो भाई एक्चुअली आंसर क्या होना चाहिए? बहुत सारे बच्चे कहते हैं minus one ninety six degree Fahrenheit, लेकिन ये होना चाहिए था डिग्री Cellsius, ना कि फारेनहाइट भाई, ठीक है। तो फारेनहाइट गलत है, डिग्री Cellsius सही है। आंसर क्या हो जाएगा? नन ऑफ दीज। जल्दबाजी में अगर ऐसे क्वेश्चन करेंगे गलत कर बैठेंगे हम लोग। तो NEET में ये चीज ध्यान रखें कि जल्दबाजी में ऐसे क्वेश्चंस नहीं करने हैं, सोच समझ के देख के करने हैं अच्छे से। आंसर क्या होगा? नन ऑफ दीज होगा। Next question, question number 15, modern ex situ conservation includes, जो आज का मॉडर्न एक्सिटू कंजर्वेशन होता है उसमें क्या रहता है? क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक्स होती है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है, propagation of plants by using tissue culture method होता है। तो आज मॉडर्न में क्या ये तीनों में से कौन-कौन रहता है? Only one, only three, two and three and all of these. क्या रहेगा भाई आंसर? क्या रहने वाला है आंसर? देखिए ढंग से आंसर क्या रहने वाला है भाई। तो हमसे पूछा गया है कि क्या इनमें से मॉडर्न एक्सिटू कंजर्वेशन में इंक्लूड होता है।
क्रायो प्रिजर्वेशन बिल्कुल होता है जी, सही बात है। In vitro fertilization, IVF technology बिल्कुल यूज होती है। प्रोपेगेशन टिश्यू कल्चर मेथड से बिल्कुल यूज होता है, यानी तीनों all of these. Correct answer होगा डी। क्वेश्चन नंबर 15 का 25 क्वेश्चन, एक बोनस, और बोनस क्वेश्चन के साथ ही Physics में कैसे नंबर लाएंगे आप इस बार, अच्छे नंबर लाएंगे, इसका तोड़ दिया जाएगा आज। बहुत इंपॉर्टेंट, जो कि NEETkaka JEE ने एक बहुत अच्छा सा प्रोडक्ट लॉन्च किया है, यहां आपको वो फ्री में एज अ गिफ्ट भी मिल सकता है, कैसे उसके लिए बने रहिए। क्वेश्चन नंबर 16 क्या होगा भाई? The major cause of loss of numbers of migratory birds, क्या रीजन है जिसकी वजह से माइग्रेटरी बर्ड्स का नंबर बहुत ज्यादा कम होता जा रहा है, लॉस होती जा रही है? Bad weather, urbanisation, pesticide, fragmentation, loss of habitat. इनमें से आपको देखना है क्या 1 एंड 2 है, 4 एंड 5 है, 1 2 एंड 5 है, या 2 4 एंड 5 है। क्या रहेगा भाई आंसर, जल्दी से बता दीजिए क्या रहने वाला है आंसर। क्वेश्चन ढंग से पढ़ें, टिक करें कौन कौन से इनमें से रीजंस हैं। Major cause of loss of number of migratory birds, तो क्या रीजन रह सकते हैं? फ्रेगमेंटेशन रह सकता है और लॉस ऑफ हैबिटेट रह सकता है। इस वजह से आंसर क्या हो जाएगा? 4 and 5, answer is B, second option. बाकी सबकी वजह से loss of number of migratory birds इतना नहीं होता है, ये मेजर रीजन है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है भाई? फिर से मैच द फॉलोइंग, बाद में ऑप्शंस। पहले ओवर एक्सप्लॉयटेशन बाय ह्यूमंस, इधर लिखा है environmental damage and threat to native species, इधर लिखा है introduction of Nile perch in Lake Victoria, decline in plant population, less solar energy, more, ठीक है, extinction of more than, extinction of more than 2000 species of native bird, introduction of water hyacinth in India, extinction of cichlid fish, colonization of tropical Pacific islands, extinction of passenger pigeon. जल्दी से पहचानना है हमें और इधर से आंसर देखने हैं क्या होगा आंसर, करेक्ट आंसर क्या रहेगा। अब तक आपने देख लिया होगा। फास्ट थोड़ा सा करना होता है इस तरह के क्वेश्चंस को हमें। NEET में आजकल 16 से 17 मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस आते हैं, रिसेंट ट्रेंड ये कहता है भाई। तो क्या रहने वाला है answer? Over exploitation by humans क्या रहेगा, इसकी वजह से extinction of passenger pigeon, fifth हो जाएगा इसका। Introduction of Nile perch in Lake Victoria, 2000 species of native birds हुई थी या सिचिलिड फिशेस गई थी, जल्दी से बताना है आपको। तो एक्सटिंक्शन ऑफ सिचिलिड फिशेस बिल्कुल सही है, फोर्थ।
लेस सोलर एनर्जी, अगर सोलर एनर्जी कम है तो क्या होगा भाई इनमें से, तो डिक्लाइन इन प्लांट पॉपुलेशन ऐसा हो जाएगा अगर सोलर एनर्जी कम है तो। बात आती है introduction of water hyacinth. India में वाटर हाइसिंथ के ग्रो करने से क्या हुआ, extinction of more than 2000 species of native birds, क्या ये सही बात है? या आपको बताना है environmental damage and threat to native species, तो भाई एनवायरमेंटल डैमेज होता है इससे, ठीक है, ये हो जाएगा इसका first. Colonisation of tropical Pacific islands, tropical Pacific islands के कॉलोनाइजेशन से बहुत सारी स्पीशीज नेटिव बर्ड्स की हट गई हैं आज तक। 54213, 54213 का मतलब है बी इज करेक्ट। तो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, अच्छे से हमको पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, हम ऐसे क्वेश्चंस के आंसर सही कर देंगे। क्वेश्चन नंबर 18 पे आ जाते हैं भाई। If S is species richness, इनमें से एस है species richness, next A is area, Z is slope of the line and C is y intercept, then the species richness will be shown as, क्या रहेगा भाई, जल्दी से बता दीजिए क्या रहेगा, क्या आंसर सही होगा? क्या S is equals to C plus A Z, S is equals to C A Z, यानी A और Z नीचे है, यहां पे Z ऊपर है, C डॉट ए Z या C डॉट A और की पावर Z, क्या रहेगा भाई, क्या रहने वाला है? अगर हम कह रहे हैं ये स्पीशीज रिचनेस है, एक लॉग में अगर हम देखें, थोड़ा हिंट देने के लिए क्या रहेगा भाई, log S is equals to log A या log C plus Z log A। तो क्या बन रहा है ये, ऐसा ऐसा देखने पे क्या आ रहा है हमारे सामने, क्या आएगा भाई, log S is equals to log C plus Z log A, तो क्या बन रहा है, S is equals to C A Z या S is equals to C plus A Z, जल्दी से बता दीजिए क्या रहने वाला है आंसर, जल्दी से बताइए क्या ये आंसर होगा, S is equals to C plus A Z या S is equals to C dot A Z, हमने इतना भी बता दिया है, log S is equals to log C plus Z log A, यानी C plus A Z, answer हो जाएगा A। क्वेश्चन नंबर 19 पे आ जाते हैं, क्या रहेगा भाई? Arrange the following places in increasing order of biodiversities of species of birds and select the right option. Colombia, New York, Greenland, India. Greenland, New York, India, Colombia. New York, India, Colombia, Greenland, India, Colombia, Greenland, New York. अब आप सोचेंगे कहाँ है, तो भाई हमारे एनसीईआरटी में जहां पे पैटर्न ऑफ Biodiversity बताया है वहां पे लैटिट्यूड्स की बात भी की हुई है, कितने डिग्री साउथ कितने डिग्री नॉर्थ पे क्या होता है, और उस अकॉर्डिंग बर्ड की पॉपुलेशन का एक एग्जाम्पल दिया हुआ है जिसमें यह कहा हुआ है कि अगर हम बात करें कोलंबिया की, अगर हम बात करें कोलंबिया की तो यहां बर्ड्स की हाईएस्ट पॉपुलेशन है। फिर बात करें इसके बाद तो आता है इंडिया, क्योंकि इंडिया भी बहुत हद तक ट्रॉपिक्स के पास में रहता है। फिर आता है अगर हम न्यूयॉर्क की तरफ जाएं, न्यूयॉर्क जो लिखा है 41 डिग्री साउथ की तरफ, और इसके भी आगे अगर हम 71 डिग्री साउथ की तरफ चले जाएं तो आता है ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड का मतलब सबसे कम रह जाता है, तो 23.5 डिग्री साउथ, सबसे क्लोज कोलंबिया, उससे ही थोड़ा आगे इंडिया, और फिर न्यूयॉर्क और ग्रीनलैंड इस तरह से आपको मिलेगा। आपको चाहिए था क्या? आपको चाहिए था इंक्रीजिंग ऑर्डर, आपसे बोला था इंक्रीजिंग ऑर्डर, तो सबसे कम ग्रीनलैंड, फिर न्यूयॉर्क, फिर इंडिया, फिर कोलंबिया। तो क्या रहने वाला है भाई? Greenland, New York, India, Colombia. Answer हो जाएगा B, second option is the correct answer. इस तरह से इस क्वेश्चन को करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 क्या है भाई? The relationship between the species richness and the area for a wide variety of taxa appears as. Relationship between the species richness and the area for a wide variety of taxa appears as a straight line, sigmoid curve, rectangular hyperbola या none of these. ये word as it is लिखा हुआ है एनसीईआरटी के अंदर, क्या रहने वाला है ऐसा रिलेशनशिप? जल्दी से बता दीजिए भाई, क्या रहेगा आंसर? तो आंसर होगा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला रहेगा सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं 21 नंबर क्वेश्चन पे। The value of Z lies in the range of dash regardless of the taxonomic group or the region. The most appropriate value to fill the blank is, क्या रहने वाली है भाई? Z. Normally Z की जो वैल्यू रहती है, normally the value of Z lies in the range of dash regardless of the taxonomic group.
चाहे रीजन की बात कर लें या टेक्सोनॉमिक ग्रुप की बात कर लें, वैल्यू ऑफ जेड किसके बीच में लगभग लगभग रहती है? अगर हम पूरे कॉन्टिनेंट को नहीं ले रहे हैं तो, अगर हम नॉर्मली बात कर रहे हैं तो क्या आंसर होगा? पूरे कॉन्टिनेंट को लेंगे वो बात नहीं कर रहे हम, कुछ अगर ले रहे हैं तो क्या आंसर रहेगा भाई? आंसर रहेगा इसका 0.1 टू 0.2। अगर हम कहते लार्ज कॉन्टिनेंट तो हो जाता 0.6 टू 1.2, स्टीपर हो जाता ज्यादा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22 क्या है? Which of the following hypothesis suggests that ecosystem are like aeroplane where flight safety may or may not be compromised depending upon which species are being lost? क्या होगा भाई, क्या रहेगा इसका आंसर? हमसे बोला है वो हाइपोथेसिस जिसमें एरोप्लेन की बात की है, Biodiversity की बात की है, कौन सी है वो? क्या वो गेया हाइपोथेसिस है, गॉज एक्सक्लूजन हाइपोथेसिस है, क्वेडम्स है या रिवर्ट पॉपेट हाइपोथेसिस है? अब तक तो सब लोग पहचान गए। आंसर क्या होगा भाई इसका? आंसर है रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस। किसने दी थी ये? पॉल एर्लिक ने दी थी ये, ठीक है। पॉल एर्लिक स्टैनफोर्ड साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये बताया था कि कैसे एक Biodiversity लॉस होती है तो क्या इंपैक्ट पड़ता है उसका। Question number 23, the organisation which publishes the red list of species, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो पब्लिश करती है red list of species? ICFRI, IUCN, UNEP या डब्ल्यूडब्ल्यूएफ? क्या होगा भाई आंसर? आंसर रहने वाला है क्या? तो भाई आंसर होगा IUCN। IUCN यानी कि International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, ये पब्लिश करते हैं रेड लिस्ट, ठीक है। सबको आना चाहिए, इजी है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 24 क्या है देख लेते हैं। Which of the following is the most important cause for animal and plants being driven to extinction? Extinction के लिए, खासकर एनिमल्स और प्लांट्स के एक्सटिंक्शन के लिए इनमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज कौन है भाई? जल्दी से बताना है। क्या होगा आंसर? क्या रहेगा इसका आंसर भाई? जल्दी से हमको आंसर देना है। क्या रहेगा आंसर? तो भाई हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं animals and plants being driven to extinction, most important cause कौन सा है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज है हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। इसकी वजह से सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता है और ये आपको आना चाहिए, लिखा हुआ है हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन के लिए कि ये कैसा है, एक <clears throat> ऐसा हम कह सकते हैं सबसे इंपॉर्टेंट कॉज जिसकी वजह से एक्सटिंक्शन होता है। लिखा है ये पॉइंट 24 नंबर क्वेश्चन। 25 क्या है भाई? लास्ट क्वेश्चन जो अपन डिस्कस करेंगे, इसके बाद हम एक जैकपॉट क्वेश्चन पे आएंगे और Physics कैसे अच्छी करें, NEETkaka JEE की तरफ से हम आपको ये चीज समझाएंगे। In situ strategies include national park, wild life sanctuary, biosphere reserve, sacred grove. Correct option हमको फाइंड आउट करना है, इनमें से क्या होगा भाई, जल्दी से बता दीजिए। और एक जो मैंने क्वेश्चन मार्क क्रिएट कर दिया है, जिसको अब तक आपने देख लिया होगा, क्या S is equals to C A Z होता है या S is equals to C plus A Z होता है? ये मैंने एक पॉइंट आपको अब तक क्रिएट कर दिया है जो आपके माइंड में चल रहा है, क्योंकि आज हम बहुत सारी चीजें लेकर के आए हैं। ये पॉइंट बोलने का या इस आंसर को C plus A Z देने का एक रीजन रहा है मेरे पीछे, जो क्वेश्चन ऐसा हमने डिस्कस किया था, वो रीजन छुपा हुआ है Physics में, क्योंकि इस तरह की एक Physics की चीज है। ये रीजन छुपा हुआ है Physics में। अभी कई बच्चे कहेंगे sir S is equals to C A Z होना चाहिए, आप कह रहे हैं S is equals to C plus A Z. तो मैं यही बता रहा हूं आपको ये चीज उस क्वेश्चन की क्या कह रहा हूं मैं, जिन्होंने पूरा देखा है सेशन वो समझ पाएंगे। मैं कुछ Physics की चीजें, ऐसा ही कुछ Physics होता है, कुछ Physics की चीजें जो हम गलती कर देते हैं वो गलती कैसे नहीं करें और कैसे हम अपनी Physics को स्ट्रॉन्ग करके 360 में से 360 बायो में और 180 में से 180 Physics में भी ला करके दिखाएं कैसे, उसके पीछे आज लास्ट में हम कुछ डिस्कस करने वाले हैं। उसी की वजह से मैंने ये जान के वहां पर कुछ गड़बड़ किया है। क्यों किया है, मैं ये दिखाना चाह रहा था कि नहीं है मुझे याद, मुझे गलती हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि मैंने वो चीज नहीं की जो NEETkaka JEE कहता है, और वो आपको नहीं करनी गलती, इसीलिए समझिए क्या है। पहले इस आंसर को देंगे हम। In situ strategies include national park, wild life sanctuary, biosphere reserve या सेक्रेड ग्रूव। क्या होगा भाई आंसर? तो इन सिटू में नेशनल पार्क भी आते हैं, wild life sanctuaries, wild life sanctuary की बात हो रही है, वाइल्ड लाइफ क्या नहीं हो रही है, सफारी पार्क की बात नहीं हो रही है, सेंचुरी इन सिटू में ही आती है। बायोस्फीयर रिजर्व इन सिटू में ही आते हैं, सेक्रेड ग्रूव्स इन सिटू में ही आते हैं। क्या हो गया भाई? 1 2 3 एंड 4, यानी कि option D is the correct answer. 25 Questions हमने कंप्लीट कर लिए हैं। 26 नंबर क्वेश्चन जो जैकपॉट रहने वाला है, जैकपॉट रहने वाला है क्वेश्चन। आज क्या मिलने वाला है पहले तो ये बता देता हूं। आज मिलने वाली है ये जीत की रणनीति बुक, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज जो आपके सामने मैं लेकर के आया हूं उसे जरूर देखिए, आज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई ये। ये मेरे पास जो है भाई Physics फॉर्मूला, देखिए बहुत अच्छे से डिजाइंड, इतना अच्छा खासा कि आप अपने घर पे लगा सकते हैं। और कैसे लगा सकते हैं, तो हमने पीछे टेप्स भी दिए हैं जिससे आप इसे चिपका सके अपनी वॉल पे। इनमें क्या है, ये सारे Physics के फॉर्मूले हैं जो आपके NEET में काम में आते हैं, यानी कि आपके लिए इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी Physics की बुक्स हैं या Physics में जो भी सिलेबस है आपके NEET का, कंप्लीट फॉर्मूला हर चैप्टर के। ये एक चैप्टर Physics कंटेंट्स के नाम से, motion in one and two dimension, Newton's law of motion and friction, work, power and energy, impulse, momentum, ऐसा करते हुए सारा। हम तो बोलते हैं बच्चों को करना चाहिए काम खुद को, लेकिन अगर बच्चे नहीं कर पाए तो हमने ये फॉर्मूला बना दिया है, इस तरह की शीट बना दी है, लॉन्च कर दिया है इसे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे, आप चाहें वहां से खरीद सकते हैं। बच्चे कह रहे हैं सर थोड़ा सा महंगा प्रोडक्ट है, महंगा नहीं है, पेपर क्वालिटी, कलर होना, इतना बड़ा होना, यानी कि सोलह पेजेस के बराबर, आपके ए फोर साइज सिक्सटीन पेजेस के बराबर है ये, तो कॉस्ट बनती है। और उससे बड़ी बात है अमेजॉन या फ्लिपकार्ट आपको घर तक पहुंचाता है, उसकी कॉस्टिंग, इसकी वजह से इसकी कॉस्टिंग थोड़ी बहुत ज्यादा नहीं, दो सौ रुपए के आसपास है, वन नाइनटी नाइन के आसपास है। तो भाई ये एक प्रोडक्ट हमने निकाला है। आने वाले सेशंस में जो हमारा SSQC का सेशन है, आने वाले सेशन में हम, आने वाले एक से दो सेशन में हम ये Physics फॉर्मूला शीट ये पूरा आपको देने वाले हैं उस बच्चे को जिसके हाईएस्ट लाइक रहेंगे कमेंट पे और जो सही आंसर देगा हमारे जैकपॉट क्वेश्चन का। तो आने वाले टाइम में हम ये भी देने वाले हैं, लॉन्च हो चुका है, जिसको खरीदना है अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से खरीद भी सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है Physics के लिए, आप अपने रूम में लगाइए, पढ़िए, डेली इसको गो थ्रू करिए और आप देखिएगा कि कितने अच्छे मार्क्स आपके Physics में आते हैं। जो गलती हम कर बैठते हैं छोटी मोटी, जैसे अभी हमने देखी, ऐसी गलती नहीं होती अगर आपको फॉर्मूलेज आते हैं तो। अब देखिए आज की एक्सरसाइज क्या रहेगी आपकी, जो क्वेश्चन हम आपसे पूछेंगे जैकपॉट क्वेश्चन होगा, जीतोJEET कीRanNEETi Question है। आपको क्या करना है, जो कमेंट बॉक्स है उसमें आपको क्वेश्चन का सही आंसर देना है। कमेंट बॉक्स में क्या करना है, सही आंसर देना है जीतोJEET कीRanNEETi के लिए। जैसे ही आप सही आंसर देंगे, आपके आंसर पे कल शाम तक कितने लाइक रहते हैं, अगर आपको मिलते हैं हाईएस्ट लाइक तो आप विजेता रहेंगे, विनर रहेंगे किसके, जीत की रणनीति इस बुक के। क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं भाई। If log A is equals to four, Z is equals to zero point three and log C is equals to zero point eight. वही चीज जो हमने कहा था कि हमने S log की वैल्यू के साथ समझाया है, समझना, A four Z zero point three C zero point eight, log बता दिया है। Find the value of log S क्या रहने वाली है, आपको फाइंड करनी है वैल्यू। बहुत इजी क्वेश्चन हो जाता है, आपको आना चाहिए, बस पुट करना है, आंसर देना है। कौन बच्चा सबसे हाईएस्ट लाइक लेकर के जाता है इस क्वेश्चन पे। इसी के साथ आज के सेशन को हम कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे एनवायरमेंटल इश्यूज चैप्टर के साथ। आज के लिए इतना ही। आगे बढ़िए, खूब पढ़िए और एक बेस्ट medical कॉलेज में पहुंच जाइए। All the best, thank you.